बाबा विश्वनाथ की नगरी बनारस से आपका स्वागत है study with team Banaras channel पर। 40 नंबर में 40 नंबर की तैयारी वाले क्लास का आज तीसरा दिन है और आज के इस वीडियो में हम लोग Bihar Special और Indian National Movement के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न को डिस्कस करने वाले हैं। आपके सामने पहला प्रश्न है कि बिहार का कौन सा शहर पांच पहाड़ियों से घिरा हुआ है? आपके ऑप्शन है गया, पटना, भागलपुर, बोधगया, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जो बिहार का राजगीर शहर है वह पांच पहाड़ियों से घिरा हुआ है। लेकिन आप ऑप्शन में देखेंगे तो कहीं पर भी आपको राजगीर शहर नहीं दिखेगा, इसलिए इनमें से कोई नहीं ऑप्शन सही हो जाएगा। और पांच पहाड़ियों का नाम क्या-क्या है? तो रत्नागिरी, विपुलचर, उदयगिरी, स्वर्णगिरी या फिर सोनगिरी और वैभवगिरी, ये पांच पहाड़ियां हैं और इन पांच पहाड़ियों से ही राजगीर शहर घिरा हुआ है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहां पर पूछा है कि बाबा ठाकुर दास ने पटना में किस सोसाइटी की स्थापना की थी? आपके ऑप्शन है servant of India society, Ramakrishna mission society, Seva Samiti या फिर सोशल सर्विस लीग। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रामकृष्ण मिशन सोसाइटी। और ओरिजिनली अगर हम लोग बात करें कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने किया था, तो हम सभी लोग जानते हैं कि स्वामी विवेकानंद जी ने कलकत्ता में कब किया था, तो अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में किया था। और रामकृष्ण परमहंस कौन थे? तो स्वामी विवेकानंद जी के गुरु थे। और यहाँ पर पूछा था कि बाबा ठाकुर दास ने पटना में किस सोसाइटी की स्थापना किया था, तो रामकृष्ण मिशन सोसाइटी का, और किस सन में, तो 1906 में किया था। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछा है कि बिहार का डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? आपके ऑप्शन है रेशम, सीमेंट, चमड़ा या फिर जूट। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सीमेंट के लिए फेमस है। और आपने देखा होगा डालमिया सीमेंट भी आता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सीमेंट के लिए प्रसिद्ध है। और अगर हम लोग बात करें जूट का, तो जूट को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे सुनहरा रेशा या फिर गोल्डन फाइबर के नाम से भी जाना जाता है। ये आपके टीआरई एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? आपके ऑप्शन है मीर तकी मीर, जौक, मिर्जा गालिब या फिर मोहम्मद इकबाल। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मिर्जा गालिब। अठारह सौ सत्तावन के दौरान मिर्जा गालिब उस समय दिल्ली में थे। तो यहाँ पर जो पूछा था कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था, तो मिर्जा गालिब ने देखा था। और मिर्जा गालिब का आप देखेंगे तो बहुत सारे शेरो शायरी फेमस होते हैं। वहां से कुछ एग्जाम्पल आपके सामने है, जैसे कि हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल को खुश रखने को गालिब एक ख्याल अच्छा है।
अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि अंग्रेजों ने भारत पर लंबे समय तक राज कैसे किया। आपके ऑप्शन हैं कि कांग्रेस की उदारवादी नीतियों के कारण, भारतीय नेताओं की गिरफ्तारी के कारण, बांटो और राज करो की नीति के कारण, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। आखिर क्या कारण था कि इतने लंबे समय तक जो अंग्रेज लोग थे भारत पर राज किए थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, हम सभी लोग जानते हैं कि फूट करो या फिर बांटो और राज करो की नीति के कारण अंग्रेज लोग लंबे समय तक भारत में बने रहे और राज किए। जैसे हिंदू और मुस्लिम थे तो अंग्रेज लोग क्या करते थे, इनमें झगड़ा लगा देते थे जिससे कि हिंदू मुस्लिम अलग हो जाएं और ये लोग जिससे लंबे समय तक राज कर पाए। इसी तरीके से अगर बात करें कि अलग-अलग जो वर्ण थे उसमें भी इन्होंने यही नीति अपनाया था। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान ब्रिटिश सेना के किस सेनापति को कुंवर सिंह के विरुद्ध भेजा गया था। आपके ऑप्शन है जनरल हेविट, कैंपबेल, ह्यूरोज, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था पटना के जगदीशपुर से कुंवर सिंह ने नेतृत्व किया था। यह क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में कई बार पूछा है, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा दिया है और पूछा है कि जो कुंवर सिंह ने नेतृत्व किया था पटना में, तो वहां पर कौन सेनापति आया था इनके विरोध में, इनको रोकने के लिए, या हम लोग कह सकते हैं कि दमनकर्ता कौन था कि जो वहां पर विद्रोह हो रहा था उसे दबाने के लिए किस सेनापति को भेजा गया था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जो विलियम टेलर था, उसमें पटना का कमिश्नर था, उसे ही भेजा गया था। तो ऑप्शन में कहीं पर भी विलियम टेलर दिख नहीं रहा है, इसलिए इनमें से कोई नहीं ऑप्शन सही हो जाएगा। और कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता देता हूं जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था तो अलग-अलग जगह से कुछ इंपॉर्टेंट लोगों ने नेतृत्व किया था। जैसे अगर हम लोग कानपुर की बात करें तो नाना साहब और तात्या टोपे ने नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को। और वहां का दमनकर्ता कौन था, उनके अपोजिट में कौन अंग्रेजी नेता आया था, अंग्रेजी सेनापति आया था, तो कैंपबेल था। कैंपबेल लखनऊ और कानपुर दोनों जगह दमन करता था। और बात करें अगर लखनऊ से नेतृत्व करता कौन था, तो बेगम हजरत महल जी थी। और झांसी से हम लोग जानते ही हैं रानी लक्ष्मीबाई थी। और वहां का दमनकर्ता कौन था, तो ह्यूरोज था। और ह्यूरोज ने ही लक्ष्मीबाई को कहा था कि सारे विद्रोहियों में एकमात्र मर्द अगर कोई है तो वह लक्ष्मीबाई है। तो इस पॉइंट को भी याद रखिएगा, कई बार आपके एग्जाम में पूछा हुआ है। और जगदीशपुर से हम लोगों ने देख लिया नेतृत्व किसने किया था, कुंवर सिंह। और विलियम टेलर कौन था, दमन करता था। दिल्ली से बहादुर शाह और दमनकर्ता निकोलसन। इलाहाबाद से लियाकत अली और जो दमनकर्ता कौन था उसका नाम था कर्नल नील। और एक एडिशनल पॉइंट और आपको बता दूं कि जैसे हम लोगों ने देखा था कि दिल्ली से नेतृत्व किसने किया था, बहादुर शाह ने किया था, लेकिन यह तो सिर्फ नाम का था। अगर आपसे पूछे कि वास्तव में लीडर कौन था तो वह कौन था, वक्त खां। यह भी कई बार एग्जाम में आपसे पूछ लेता है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि निम्नलिखित झीलों में से कौन सी झील बिहार में स्थित है, अनुपम झील, सुखना झील, सांभर झील या फिर कामा झील।
तो बिहार के कैमूर जिले में अनुपम झील स्थित है। ठीक है, तो इसलिए ए वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और कैमूर में जो वन्यजीव अभ्यारण्य है वो बिहार का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है। और बात करें अगर हम लोग सांभर झील की, तो ये कहाँ पर है? राजस्थान में है। और सुखना झील कहाँ पर है? तो चंडीगढ़ में है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पर पूछा है कि मुजफ्फरपुर, दरभंगा तथा चंपारण जिले में कौन सी मिट्टी अधिकांशतः पाई जाती है? काली मिट्टी, नवीन जलोढ़ मिट्टी, प्राचीन जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी या एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो मैं आपको एरिया दिखा दे रहा हूं मैप पर थोड़ा सा जूम करके। ये देखिए दरभंगा वाला एरिया है, ये मुजफ्फरपुर और ये चंपारण वाला एरिया है। तो यहीं पर आपसे पूछ रहा है कि किस प्रकार की मुख्यतः मिट्टी पाई जाती है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नवीन जलोढ़ मिट्टी। और इसके पीछे का रीजन क्या है? तो जैसे गंडक नदी हो गई या फिर बूढ़ी गंडक नदी हो गई, कि जब बाढ़ आता है तो बाढ़ के द्वारा ये नदियां क्या करती हैं, इस एरिया में मलबा ला देती हैं और इसी मलबे के कारण नवीनतम जलोढ़ मिट्टी का निर्माण होता है। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार उत्तर बिहार की जलवायु किससे प्रदर्शित की जाती है? यही देखिए उत्तर बिहार वाला एरिया के बारे में पूछ रहा है। आपके ऑप्शन है C W G, A W, C A W, C B W, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए वाला ऑप्शन सी डब्ल्यू जी। और कोपेन ने देखिए पूरी पृथ्वी को पांच प्रकार की जलवायु में विभाजित किया है, ए, बी, सी, डी और ई के नाम से। जहां पर जैसे देखिए अगर उष्ण आर्द्र जलवायु होगा तो उस एरिया को ए नाम से किया है और सी नाम से क्या होगा, उष्ण आर्द्र समशीतोष्ण जलवायु। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि बंगाल व बिहार के नील किसानों की दशा का वर्णन करते हुए नील दर्पण नाटक किसने लिखा था? आपके ऑप्शन है महात्मा गांधी, आचार्य कृपलानी, दीनबंधु मित्र, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो नील दर्पण नाटक किसने लिखा था? तो दीनबंधु मित्र ने लिखा था। और यहाँ पर देखिए बात कर रहा है नील कृषकों की दशा का, तो नील विद्रोह हुआ था अठारह सौ उनसठ और 60 के दौरान। वहां पर जो अंग्रेज लोग थे वो किसानों से जबरदस्ती नील की खेती करवाते थे और पैसा भी बहुत नाम मात्र का देते थे। तो कुछ समय तक तो किसानों ने सहा, लेकिन धीरे धीरे जब उनकी सब्र का बांध टूट गया तो अठारह सौ उनसठ में किसानों ने विद्रोह कर दिया था। और उस विद्रोह को बल देने के लिए बहुत सारे जो बुद्धिजीवी वर्ग के लोग थे, कुछ ने किताब लिखा तो कुछ ने नाटक लिखा। तो उसी दौरान नील दर्पण नाटक लिखा था दीनबंधु मित्र ने। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि नील विद्रोह के प्रमुख नेता कौन थे? तो नील विद्रोह हुआ कब था? तो 1859 से लेकर के 1860 तक चला था और उसके प्रमुख नेता थे दिगंबर विश्वास और विष्णु चरण विश्वास थे। तो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। और नील विद्रोह स्टार्ट कहाँ से हुआ था? तो बंगाल के नदिया जिले से स्टार्ट हुआ था, नदिया जिला। और अगर आपसे गांव पूछ ले तो गांव था गोविंदपुर।
गोविंदपुर, ठीक है। और प्रमुख नेता कौन थे? तो दिगंबर विश्वास और विष्णु चरण विश्वास थे। और नील दर्पण नाटक किसने लिखा था? तो दीन बंधु मित्र ने लिखा था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछ रहा है कि नील विद्रोह किसके बारे में था? रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे पर जबरदस्ती करवाई जा रही थी। रैयत नील की खेती करना चाह रहे थे पर उन्हें जबरदस्ती रोका जा रहा था। रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे पर उनसे एक अमान्य मूल्य पर जबरदस्ती करवाई जा रही थी। नीले रंग के झंडे वाला एक विद्रोही आंदोलन था, या फिर एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कि जो किसान लोग थे वो नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे पर उनसे जबरदस्ती और बहुत ही अमान्य मूल्य, बहुत कम दाम दे करके उनसे नील की खेती करवाई जा रही थी। और जो अंग्रेज लोग थे भारत में तो नील की खेती करवाते थे और कम दाम देते थे किसानों को, और यूके हो गया, यूरोप हो गया, चाइना हो गया, वहां पर महंगे दानों दामों में नील को बेचा करते थे। तो सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो क्वेश्चन पूछा है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसके द्वारा प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के रूप में वर्णित किया गया था? वी डी सावरकर, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम किसने कहा था? तो वी डी सावरकर ने कहा था। और अपने उनका एक बहुत ही फेमस बुक है the Indian war of independence, ठीक है। तो इसी बुक में उन्होंने जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति था उसे प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा दिया था, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो पूछा है कि बिहार में उन्नीस सौ सैंतीस में गठित प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किसने किया था? श्री कृष्ण सिंह, मोहम्मद यूनुस, जी एल लाल, वहाब अली, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो उन्नीस सौ सैंतीस में प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किसने किया था? तो मोहम्मद यूनुस ने किया था। उन्नीस सौ सैंतीस में अप्रैल महीने में ये भारत के पहले प्रधानमंत्री बने थे। तो पहले क्या होता था, मुख्यमंत्री का पद नहीं होता था, तो मुख्यमंत्री को ही प्रधानमंत्री के नाम से जाना जाता था। और इसके बाद जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में श्री कृष्ण सिंह प्रधानमंत्री बन गए थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा है कि बिहार से भारतीय संविधान सभा के सदस्य कौन थे? ए एन सिन्हा, राजेंद्र प्रसाद, जगजीवन राम, श्याम नंदन प्रसाद मिश्र, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो बिहार से देखिए टोटल 36 सदस्य चुने गए थे संविधान सभा के लिए, जिसमें से कुछ कुछ इंपॉर्टेंट नाम है, जैसे राजेंद्र प्रसाद हो गया, जगजीवन राम, श्यामानंदन सहाय, सच्चिदानंद सिन्हा, ये सब लोग संविधान सभा के सदस्य थे। तो यहाँ पर देखिए अगर हम लोग बात करें तो राजेंद्र प्रसाद दिया है, जगजीवन राम दिया है, इसलिए एक से अधिक यहाँ पर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए एक क्वेश्चन आपके लिए है, अगर आप वीडियो को सही से पूरा देखेंगे तो हमने इस क्वेश्चन का उत्तर बीच में ही आपको बताया है कि the Indian war of independence 1857 पुस्तक के लेखक कौन है? V D Savarkar, JP Narayan, Bipin Chandra Pal, एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर आप नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।